तो 100,000 ईयर ऑफ घास रिफाइन के इस एपिसोड की शुरुआत में हम लोगों को इस एल्डर को दिखाया जाता है जो कि सुयान को बोलता है, तुम गॉड के बारे में कितना जानते हो। इस पर सुयान बोलता है, तुम मेरे बारे में क्या सोचते हो। इस पर इस एल्डर को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता है, लेकिन वह कुछ भी नहीं बोलता है और वो गॉड के बारे में बताने लगता है कि इस एनिमल ने सोचा होगा कि बूढ़े आदमी ने उसे रेन वर्ल्ड में हमेशा के लिए कैद कर दिया है, लेकिन सैकड़ों हजारों वर्ष तक ये सब कुछ ऐसा ही चलते रहा और अब मुझे भी कुछ भी पता नहीं है। इस पर डीमन किंग इस एल्डर के सामने जाते हुए बोलता है, तुम और जियो किक्सियान बहुत ही अच्छे मित्र थे, फिर तुम दोनों के बीच में क्या हुआ है, क्या तुम इस चीज के बारे में हम लोगों को नहीं बताना चाहते हो। इस पर ये एल्डर बोलता है, मैं ड्रैगन और बर्ड को पकड़ना बहुत ही ज्यादा पसंद करता हूँ क्योंकि उन्हें मारने में मुझे बहुत ही ज्यादा मजा आता है। इस बात को सुनने के बाद ये छुटकू ड्रैगन डर जाता है और वो सुयान के पीछे जाकर छुप जाता है। इसके बाद सुयान एल्डर को बोलता है, थंडर गॉड की पावर और फेरी लैंड का क्या हुआ है, इस चीज के बारे में भी मुझे बताओ। इस पर ये एल्डर बोलता है, तुम जिस चीज के बारे में जानना चाहते हो उस चीज की वजह से तुम्हारे ऊपर बहुत ही बड़े बड़े खतरे आ सकते हैं। इस पर सुयान बोलता है, क्या तुम्हें लगता है कि मैं किसी से डरता हूँ। इन बातों को सुनने के बाद ये एल्डर भी सुयान को ये सब बातें बताने के लिए राजी हो जाता है और वो बोलता है, आज से हजारों साल पहले कई सारे अजीब लोग इस दुनिया में आए थे और इन लोगों के साथ हम लोगों की फाइट लाइफ एंड डेथ की हुई थी, जो कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक थी क्योंकि इन लोगों की पावर बहुत ही ज्यादा थी। लेकिन मैंने और मेरे साथियों ने किसी तरह करके इस मॉन्स्टर के साथ फाइट किया था, जिसकी वजह से हम लोगों ने अपनी पूरी कोशिश की थी इस मॉन्स्टर को रोकने के लिए, लेकिन ये मॉन्स्टर बहुत ही ज्यादा पावरफुल था, जिसकी वजह से उसने हम लोगों के पावरफुल प्रोटेक्टिव बैरियर को भी डिस्ट्रॉय कर दिया था और मेरे जितने भी साथी थे वो सब भी इस अटैक की वजह से बहुत ही ज्यादा इंजर्ड हो गए थे और मैं ही सिर्फ अकेला जिंदा बचा था। लेकिन यह हैंड मेरे ऊपर भी हमला करने के लिए आ रहा था, लेकिन मैंने हार नहीं मानी और अपनी पूरी पावर को एक्टिवेट करने लगा ताकि मैं इसके साथ फाइट कर सकूं। लेकिन तभी यहाँ पर एक ओल्ड आदमी आया जो कि अपने एक ही अटैक से इस हैंड के दो टुकड़े कर चुका था। इस चीज को देखकर मैं बहुत ही ज्यादा शौक हो गया और मैंने ठान लिया कि मैं भी एक दिन इतना ज्यादा पावरफुल बनूंगा। इसके बाद हम लोगों को प्रेजेंट टाइम का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर डीमन किंग बोलता है, एल्डर जू तो बहुत ही ज्यादा पावरफुल था और मुझे लगता है कि उसने हजारों साल पहले मुझे थप्पड़ भी मारा था। इसके बाद सुयान इस आदमी को इस चीज के बारे में और भी ज्यादा बताने के लिए बोलता है। इस पर यह एल्डर बोलता है कि इसके बाद मैं एल्डर जू के साथ रहने की कोशिश करने लगा, जिसकी वजह से मैंने एल्डर जू के साथ मिलकर इमोर्टल वर्ल्ड के नाइन सबसे ज्यादा पावरफुल लोगों के साथ फाइट करने का मुझे मौका मिला, जिसकी वजह से मैं बहुत ही ज्यादा खुश हो गया था। लेकिन तभी हम लोगों को एल्डर जू को दिखाया जाता है जो कि अपने एक अटैक को यहाँ पर क्रिएट करने लगता है, नाइन पावरफुल इमोर्टल के ऊपर हमला कर देता है और एल्डर जू का अटैक यहाँ पर इतना ज्यादा पावरफुल होता है जो कि माउंटेन को चीरते हुए आगे की ओर बढ़ रहा होता है। इसके बाद ये एल्डर बोलता है, जब मैंने एल्डर जू के इतने ज्यादा पावरफुल अटैक को देखा तब मैं बहुत ही ज्यादा शॉक हो गया था। लेकिन तभी एक दूसरा एल्डर बोलता है, मैं आज तुम लोगों को कुछ भी हो जाए लेकिन मैं तुम लोगों को अपनी दुनिया को तबाह करने नहीं दूंगा। और वो ये बोलकर इन नाइन इमोर्टल के ऊपर हमला कर देता है। और इस चीज में इस एल्डर का साथ सभी एल्डर लोग भी देखते हैं ताकि वो लोग यहाँ पर किसी तरह करके इस नाइन इमोर्टल को हरा सके। और वो लोग एक एक इन नाइन इमोर्टल की तरफ अपने अटैक को करने लगते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा ब्लास्ट होता है और इस ब्लास्ट के इम्पैक्ट की वजह से मैं नीचे जाकर गिर गया। तभी मैंने देखा कि यहाँ पर जितने भी पावरफुल पावरफुल एल्डर थे उन सभी के ऊपर इन मॉन्स्टर लोगों ने हमला कर दिया था, जिसकी वजह से शायद वो लोग मारे गए, लेकिन मैं शायद जिंदा बच गया था क्योंकि मैं तब उस जगह पर बेहोश हो गया था और मुझे कुछ भी पता नहीं है कि वो नाइन इमोर्टल लोग कौन थे और इस चीज के बारे में और इस चीज के बारे में मैंने किसी दूसरे को आज तक बताया भी नहीं है क्योंकि इसके बारे में मुझे भी पूरी जानकारी प्राप्त नहीं है। लेकिन फाइनली मिस्टर जू ने इस लड़ाई को जीत लिया था। इस पर दुयान बोलता है वो इस चीज का हकदार था। इन बातों को सुनने के बाद डिमन किंग को यहाँ पर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता है, इसलिए वह इस एल्डर को बोलता है मुझे तुम प्लीज बताओ कि एल्डर जू कैसे जीते थे। इस पर ये एल्डर बोलता है जब तक मुझे होश आया था तब तक वहाँ पर वो नाइन इमोर्टल मारे गए थे और इन लोगों को मारने में एल्डर लोगों की भी हालत बहुत ही ज्यादा खराब हो गई थी और वो लोग अपनी अंतिम सांसें ले रहे थे। ये एल्डर ये सब बोल ही रहा होता है, लेकिन तभी उसके दिमाग में कुछ होने लगता है जिसकी वजह से उसे यहाँ पर बहुत ही ज्यादा पेन होने लगता है। लेकिन एल्डर जू ने इन नाइन इमोर्टल को मार दिया था जिसकी वजह से वो हत्या का देवता बन गया और मैं उसे कई हजार सालों से जानता हूँ, लेकिन मैंने आज तक इतने ज्यादा खतरनाक पावर नहीं देखी है और मुझे लगता है वो नाइन इमोर्टल से भी ज्यादा पावरफुल है। और ये एल्डर ये बोलकर यहाँ पर बहुत ही ज्यादा पेन में चिल्लाने लगता है। इस चीज को देखकर सुयान अपने जेली मॉन्स्टर को इसके पास भेज देता है जिसकी वजह से वह कुछ ही देर में यहाँ पर बिल्कुल शांत हो जाता है। इसके बाद यह एल्डर दोबारा से सुयान को बताने लगता है कि इस लड़ाई के बाद फेरी वर्ल्ड टूट गया था, लेकिन वंडरलैंड पर इस चीज का कोई भी असर नहीं पड़ा था, जिसकी वजह से अभी भी वंडरलैंड के सी एन माउंटेन में इस लड़ाई के अवशेष मिल सकते हैं। इन बातों को सुनने के बाद डीमन किंग बोलता है वो गॉड लोग फेरी लैंड में क्यों घूमने के लिए आते हैं। इस पर सुयान बोलता है वाइन के गॉड को इस चीज के बारे में जरूर कुछ पता होगा, लेकिन तभी ये एल्डर बोलता है वाइन के गॉड को तुम लोग यहाँ पर कैसे बुलाओगे। इस पर सुयान बोलता है आज तक इस दुनिया में जितने भी ज्यादा पावरफुल पावरफुल कल्टीवेटर हैं उनमें से कोई भी हेवन की कैद से आज तक बच नहीं पाया है। इस पर ये एल्डर हंसते हुए बोलता है मैं अपने अतीत को भूल चुका हूँ और आज से मैं फेरी लैंड का जिम्मा आपके ऊपर छोड़ता हूँ। इन बातों को सुनने के बाद यहाँ पर डिमन किंग को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता है, इसलिए वो इस बूढ़े आदमी को बोलता है तुम यहाँ पर पहेलियां बुझाना बंद करो और तुम मुझे सीधे सीधे बताओ इस युद्ध में देवताओं की बॉडी के साथ क्या हुआ था। इस पर ये एल्डर बोलता है उस वॉर के बाद एल्डर जू रहस्यमय ढंग से गायब हो गया और वो एक लाख साल पहले ही इस दुनिया में वापस आया है और उसने मुझे बोला था कि उसने सब कुछ ठीक कर दिया है। इस पर सुयान बोलता है मुझे लगता है उसके पीछे एक अच्छा कारण होगा, इसीलिए उसने ऐसा किया है। इस बात को सुनने के बाद ये एल्डर सुयान को बोलता है तुम्हारे मास्टर और तुम्हारे बीच में मुझे लगता है अच्छा तालमेल है और तुम लोग एक दूसरे के ऊपर भरोसा भी करते हो, लेकिन आज से हजारों साल पहले तुम्हारे मास्टर के साथ मेरा छोटा सा झगड़ा हो गया था और आज जाकर मुझे पता चल रहा है कि उन्होंने ऐसा क्यों किया था और अगर फ्यूचर में ऐसा हुआ कि फेरी लैंड में दोबारा से एल्डर जो यहाँ पर आता है तो मैं उससे माफी जरूर मानूंगा। इसके बाद ये एल्डर सुयान को बोलता है क्या तुम फेरी लैंड की रक्षा करने के लिए तैयार हो और इसके ऊपर जितने भी दुश्मन हमला करेंगे तुम उन लोगों का सामना करने के लिए तैयार हो। इस पर सुयान खड़ा होते हुए अपने एनर्जी को यहाँ पर रिलीज करता है। इस एनर्जी को देखने के बाद यह एल्डर बोलता है यह एनर्जी तो बिल्कुल वैसे ही जैसे एल्डर जू की थी जब वो डिमन लोगों के साथ फाइट कर रहे थे। इन बातों को सुनने के बाद सुयान अपने मास्टर को बोलता है कि आपने मुझे बोला था कि मैं इन सब चीजों को देखूं और यहाँ पर रहकर इन सभी चीजों का आनंद भी उठाऊं, लेकिन अब वो समय आ गया है कि मैं डिमन लोगों के साथ फाइट करने के लिए जाऊंगा।
और वो ये बोलकर बाहर आ जाता है जहाँ पर बहुत सारे लोग होते हैं और यहाँ पर इन लोगों के बीच में सुयान के साथी लोग भी होते हैं जो कि सुयान को देखकर सुयान को बताने लगते हैं कि मास्टर हम लोगों ने वुयू रेलम में हम लोगों के जितने भी दुश्मन थे हम लोगों ने उनको मार दिया है। इस बात को जानने के बाद सुयान इन सभी लोगों को बोलता है तुम लोगों ने बहुत ही अच्छा काम किया है, लेकिन फिलहाल के लिए मैं वंडरलैंड के सी और माउंटेन के बीच में जाना चाहता हूँ, इसलिए मैं तुम लोगों को आदेश देता हूँ कि मेरी गैर मौजूदगी में तुम लोग यहाँ पर अपनी कल्टीवेशन के ऊपर फोकस करोगे और अपनी कल्टीवेशन को बहुत ही स्पीड के साथ बढ़ाओगे ताकि हम लोगों के क्लैन के ऊपर कोई भी हमला ना कर सके। इस पर सभी लोग भी यहाँ पर हाँ बोलते हैं और इसी के साथ हम लोगों का यह एपिसोड हो जाता है खत्म। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को like. Thank you for watching.